टीवी टीआरपी लिस्ट में पिछले पंद्रह सालों से अपनी जगह टॉप फाइव में कायम करने वाला शो ये रिश्ता क्या कहलाता है सुर्खियों में है, क्योंकि इसके प्रोड्यूसर राजन शाही ने पहली बार किसी को बाहर निकाला है। अरमान का किरदार निभा रहे शहजादा धामी और रूही का कैरेक्टर प्ले कर रही प्रतीक्षा होनमुखे के खराब बर्ताव के कारण उन्हें टर्मिनेट कर दिया गया है। हालांकि नए लोगों को कास्ट भी कर लिया गया है। कौन है वो, आइए आपको बताते हैं। ये निभाएंगी रूही का किरदार। शहजादा और प्रतीक्षा के नखरे दिन ब दिन बढ़ते जा रहे थे। शो के शुरुआत से ही दोनों का प्रोडक्शन के साथ मनमुटाव चल रहा था और ये बात को स्टार्स ने ही मीडिया को बताई है। ऐसे में राजन शाही ने अरमान के लिए रोहित पुरोहित और रूही के लिए गर्विता साधवानी को कास्ट किया है। दो शो के बाद लगा जैकपॉट। गर्विता साधवानी ने बातें कुछ अनकही में मृणाल सूद के रोल में दिखाई दी थी और मैं हूं अपराजिता में वह निया के रोल में नजर आई थी। हालांकि दोनों ही शोज ने टीआरपी लिस्ट में अपनी कोई खास जगह नहीं बना पाए थे। उन्होंने करियर की शुरुआत मॉडलिंग से की थी, जिसके बाद उन्होंने कई नामी ब्रांड्स के लिए मॉडल के तौर पर काम किया था। वे कई म्यूजिक वीडियो में भी काम कर चुकी हैं। बताया ये भी जाता है कि उन्होंने कुछ कंपनीज में नौकरी भी की है। बहुत पढ़ी लिखी हैं गर्विता साधवानी। गर्विता ने चंडीगढ़ से कॉलेज किया है। बिजनेस में एमिटी यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा और डीएवी कॉलेज से बीकॉम की डिग्री हासिल की है। इसके अलावा उन्होंने एमिटी से एमबीए भी किया है। शहजादा धामी को रोहित पुरोहित ने किया रिप्लेस। टीवी एक्टर रोहित पुरोहित अब अरमान बनकर पर्दे पर नजर आएंगे। ये राजस्थान के जयपुर के रहने वाले हैं। इन्होंने एक्ट्रेस शीना बजाज से 2019 में शादी की थी। 2009 से इंडस्ट्री में एक्टिव हैं रोहित। रोहित पुरोहित ने शौर्य और सुहानी से अपने करियर की शुरुआत की थी, जिसके बाद उन्होंने ऐसे ना करो विदा, संस्कार लक्ष्मी, अर्जुन जैसे तमाम शोज किए हैं। उड़ारियां में भी आ चुके हैं नजर। रोहित पुरोहित ने ईशा मालवी और समर्थ जुरैल के साथ साल भर उड़ारिया में भी अद्वैत कपूर का रोल निभाया था। अब यह ये रिश्ता क्या कहलाता है में दिखाई देंगे। नए रूही और अरमान क्या दर्शकों को पसंद आएंगे? अब ये दोनों ही कलाकार रूही और अरमान बनकर दर्शकों के दिलों में कितनी जगह बना पाएंगे, ये तो आने वाले वक्त में साफ हो जाएगा और इनके आने से टीआरपी पर कितना असर पड़ेगा वो भी मालूम हो जाएगा। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।